हिमाचल की एक और सीरीज़ में आपका बेहद स्वागत है। दोस्तों आज बात करेंगे फॉरेस्ट्री के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो हिमाचल प्रदेश फॉरेस्ट गार्ड के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। हम लगभग 1000 क्वेश्चन देखेंगे, डेली के 10 टू 20 क्वेश्चन देखेंगे जो बहुत महत्वपूर्ण होंगे। आप हमें व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, किसी भी तरह के नोट्स के रिगार्डिंग फॉरेस्ट गार्ड का कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं, वेबसाइट पे डेली क्विजेज लगा सकते हैं और डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा जहाँ पे फॉरेस्ट गार्ड का एक ग्रुप है जहाँ पे डेली के पंद्रह क्विजेस फ्री में लगाए जाते हैं, वो भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। चलो शुरू करते हैं। देखिए पहला प्रश्न है कि description, classification and recognition of tree species, वृक्ष प्रजातियों का विवरण, वर्गीकरण और मान्यता क्या कहलाता है। देखिए क्या कहलाता है, डेंट्रोलॉजी, क्लाइमेंट क्लाइमेंटोलॉजी, क्रोनोलॉजी या नन ऑफ these. देखिए इसका आंसर होगा वो होगा, हिंदी में तो आपको पता ही लग गया होगा, वृक्ष विज्ञान। देखिए वृक्ष विज्ञान का मतलब होता है जो ट्रीज़ की नॉलेज रखता है, मतलब ट्रीज़ के बारे में हम उसके स्टडी करते हैं डीपली। और क्लाइमेंटोलॉजी या जलवायु विज्ञान शास्त्र की बात करें तो वो होता है क्लाइमेट के बारे में स्टडी करना, जलवायु के बारे में स्टडी करना पॉइंट टू पॉइंट। क्रोनोलॉजी कई तरह से हम देख सकते हैं। हम फॉरेस्ट्री की बात करें तो फॉरेस्ट्री में क्रोनोलॉजी का रिलेटेड है, ये पता लगाना होता है कि फॉरेस्ट और क्लाइमेट में किस तरह का रिलेशन बैठ रहा है, किसमें फॉरेस्ट और क्लाइमेट में, कि क्लाइमेट चेंजेस किस कारण से आ रहे हैं, फॉरेस्ट मतलब कि जो वृक्ष है उसकी कमी है या कोई और कारण है, तो हमें वो चेक करना होता है क्रोनोलॉजी में, मतलब कि फॉरेस्ट और क्लाइमेट के बीच में रिलेशन को चेक करना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसका जो आंसर होगा मैंने बता दिया, ए होगा, वृक्ष विज्ञान। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि where national research centre for agro forestry situated, N R C A F. N R C A F की बात करें तो वो आपको देखने को मिलेगा कहाँ पे, झांसी में। देखिए झांसी की बात करें ये उत्तर प्रदेश में है। इसकी बात करें तो क्वेश्चन की, देखिए बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हम जो आते हैं वही करेंगे। तो इसकी बात करें तो national research centre for agro forestry है, जिसे शॉर्ट में बोलते हैं एन आर सी ए एफ, वो आपको देखने को मिलेगा कहाँ पे, उत्तर प्रदेश झांसी में। और ये एक यूनिट है किसकी, Indian council of agriculture research, I C A R की ये यूनिट है, इनके द्वारा स्टैब्लिश किया गया है 1988 में। कौन सा, national research centre for agro forestry, ये लोकेटेड है उत्तर प्रदेश झांसी में, जो 10 किलोमीटर है कहाँ से, झांसी रेलवे स्टेशन से, और झांसी ग्वालियर रोड पर पड़ेगा, जिसे झांसी ग्वालियर रोड को हम कृषि वानिकी के नाम से भी जानते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं कि Where first biosphere reserve in India situated? Bharat में पहला बायोस्फीयर रिजर्व कहाँ स्थित है? देखिए भारत में पहला बायोस्फीयर की बात करें वो नीलगिरी तमिलनाडु में स्थित है। इसकी बात करें तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है कि 1986 में ये जो बायोस्फीयर है स्थापित किया गया था, कब किया गया था? 1986 में। और ये बात करें किसके तहत इसको बनाया गया था, इसके बारे में बात कर लें तो ये यूनेस्को और बायोस्फीयर का प्रोग्राम, मतलब कि एक जॉइंट वेंचर था किसका, यूनेस्को और बायोस्फीयर प्रोग्राम, बाहर इंडियन बायोस्फीयर जो प्रोग्राम है, इन दोनों को मिला के एक जॉइंट वेंचर चलाया गया था। और यूनेस्को ने इसे 2012 में वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भी रखा हुआ है, ये भी आपको याद रखना है। ज़्यादा पढ़ना तो मैंने ज़्यादा लिखा हुआ है, जो इम्पोर्टेंट है लाइन वो मैंने आपको बता दी। अगला प्रश्न है, टाइम ना वेस्ट करें, इंडियन फॉरेस्ट एक्ट कंटेन भारतीय वन अधिनियम शामिल है। देखिए भारतीय वन अधिनियम में टोटल कितने एक्ट आते हैं या कितने सेक्शन आते हैं, वो है 86 सेक्शन। अब बात करें, देखिए जो भारतीय जो भी फॉरेस्ट है, भारत की जो फॉरेस्ट कैटेगरीज है, उन्हें फॉरेस्ट जो वानिकी मतलब फॉरेस्ट को तीन कैटेगरी में बांटा गया है भारत में। एक तो बांटा गया है रिजर्व, एक बांटा गया प्रोटेक्टेड में, एक बांटा गया है विलेज में। मतलब कि रिजर्व मतलब कि जो वन है उसे रिजर्व कैसे करना है, कटाई कम से कम करनी है, वनों की कटाई हमने कम से कम करनी है, वो किस तरह से करनी है, प्रोटेक्ट करना है कि वनों को बचाना है, नए से नए पेड़ लगाने हैं, किस तरह से लगाने हैं, वो इसमें बताया गया है। ग्राम वन मतलब कि जो विलेज है, विलेजों में कटाई कम से कम, नए से नए पेड़, जिससे क्या होगा, जो ग्रामवासी हैं उनकी जो पेड़ों को लगाने से कोई फ्रूट लगा रहे हैं, किसी तरह के हर्बल पेड़ लगा रहे हैं, उनसे इससे कमाई भी हो, ठीक है, एक सोर्स ऑफ इनकम भी हो, इसके बारे में इसमें बताया गया है। आगे क्वेश्चन देखते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए दोस्तों, पेड कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं, HP Forest Guard का पेड कोर्स भी लॉन्च कर दिया गया है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। बिल्कुल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही मिलेंगे, ऐसा नहीं कुछ भी दे दिया, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही मिलेंगे। आप चेक करना चाहते हैं तो आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं और बता सकते हैं कि आप HP Forest Guard की प्रिपरेशन कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Social forestry programme was launched in the, सामाजिक वानिकी कार्यक्रम शुरू किया गया था, कब शुरू किया गया, मतलब कि कौन कार्यक्रम में शुरू किया गया था, वो था five year plan, fifth five year plan में ये शुरू किया गया था। इसके बारे में भी थोड़ी सी बात कर लेते हैं, सोशल फॉरेस्ट्री एक्चुअली में होती क्या है।
देखिए दोस्तों, सोशल फॉरेस्ट्री की बात कर रहे हैं तो इम्पोर्टेंट पॉइंट मैं आपको बता देता हूँ। सोशल फॉरेस्ट्री की शुरुआत कब हुई थी इसके बारे में बात कर लेते हैं। देखिए बात करें सोशल फॉरेस्ट्री की तो इसकी जो शुरुआत थी, भारत की बात नहीं कर रहा हूँ, इसको वैसे इंटरनेशनली शुरू किया था वेस्ट टोडी बाय जी के द्वारा। ठीक है, भारत की बात करें तो इसे शुरू किया गया था किसके द्वारा, नाइनटीन सेवेंटी सिक्स में शुरू किया गया था नेशनल कमीशन ऑन एग्रीकल्चर के द्वारा। इनका एम था कि aim to reduce pressure on the forest by planting tree on all unused and fallow fallow land. देखिए इसके बारे में बात करें, मेन मोटिव क्या था इनका, ये भी आपको बता देते हैं। जो इनका मेन मोटिव था, ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगा के, ठीक है, जो वनों का दबाव है उनको कम करना, या ज़मीन में जो दबाव बन जाता है कम पेड़ के कारण जिससे मिट्टी उड़ती है उनको भी कम करना। और क्या था, देखिए इसमें एक लाइन बहुत ब-, ब-, अच्छी है कि वन कानूनों को प्रभावी ढंग से लागू करने, हरे भरे वृक्षों को काटने पर रोक लगाना भी सोशल फॉरेस्ट्री का एक एम था। हिमालय क्षेत्रों में वृक्षों की कटाई को रोकने एवं पक्षियों की मुक्त चराई पर उचित रोकथाम की व्यवस्था भी करना था। देखिए पहले क्या होता था, पेड़ों को काटा जाता था, उसकी लकड़ी से ईंधन मतलब कि घरों पे काम किया जाता था, सब्जी बनाई जाती है, उसको भी कम करना था, पेड़ों की कटाई कम हो, जो जानवर हैं वो भी पेड़ों पर कम निर्भर रहें और उनके लिए कई तरह की चीज़ें लाई जाए खाने के लिए। तो ये सारी चीज़ें पेड़ों पे जो भी अधिक से अधिक पेड़ लगाना भी एक सोशल फॉरेस्ट्री का काम था। आगे क्वेश्चन देखते हैं, इंपॉर्टेंट जो भी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बनता है। Rising of forest of public और कम्युनिटी लैंड is called, सार्वजनिक या सामुदायिक भूमि के वन का उदय कहलाता है। देखिए जो इसका आंसर होगा वो मैं पहले ही बता दूं आपको, उससे पहले मैं बता देता हूं कि सिल्वीकल्चर या वन संवर्धन होता क्या है। देखिए इसकी बात करें तो इसका मतलब होता है कि ट्री ग्रो किस तरह से करना है, ट्री को ग्रो करने के लिए क्या-क्या तरीके हैं, कौन सी खाद, या जब ट्री बड़ा हो तो ऐसा ना हो जो उसके फ्रूट्स हैं या किसी भी तरह का है, जिस तरह की वो शेप लेता है वो ना ले पाए। तो वन संवर्धन या सिल्वीकल्चर में ये चेक करना होता है कि किस तरह से जब ग्रो होगा पेड़ तो उसकी शेप किस तरह से आएगी। जैसे वो फ्रूट का पेड़ है तो फ्रूट उसके बढ़िया हो गए, क्वालिटी जो मेंटेन करके रखेगा वो इसमें चेक करना होता है और नए नए तरीके खोजना होता है। उर्ब-, अर्बन फॉरेस्ट्री या शहरी वानिकी की बात करें तो किस तरह से पेड़ों को लगाना है, यहाँ पे नए तरीके के पेड़ लगाने हैं, सबसे अच्छे हैं पेड़ लगाना है, अच्छे से अच्छे पेड़ लगाना कि लोगों को ऑक्सीजन मिले और फ्रेश हवा मिले। कम्युनिटी फॉरेस्ट्री का मतलब होता है सामुदायिक वानिकी। इसमें होता है कि मतलब कोई भी पब्लिक या गवर्नमेंट लैंड है, या तो सरकारी लैंड है या लोगों की लैंड है, पब्लिक है, वहाँ पर फॉरेस्ट को किस तरह से ग्रो करना है, उसका यूटिलाइजेशन, जो भी फॉरेस्ट ग्रो हुए हैं या तो वो सरकारी जगह पर हुए हैं या ग्रामीण इलाकों पर हुए हैं, उसका जो यूटिलाइजेशन है समाज कल्याण के लिए हो रहा है कि नहीं हो रहा है, इसमें कम्युनिटी फॉरेस्ट में ये चेक करना होता है। इसका जो आंसर होगा सी होगा, वो होगा कम्युनिटी फॉरेस्ट्री, जो पब्लिक और कम्युनिटी दोनों पे वर्क करता है वो होता है कम्युनिटी फॉरेस्ट्री। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि total forest and tree cover is according to ICFR 2019। देखिए 2021 हर दो साल के बाद जो फॉरेस्ट्री की रिपोर्ट आती है कि भारत में किस तरह से हर स्टेट, देखिए टोटल ऑल इंडिया लेवल पे आती है, जहाँ पे हर स्टेट के बारे में बताया होता है, वहाँ से फिर परसेंटेज निकाल के ऑल इंडिया की फॉरेस्ट्री के बारे में बताया जाता है कि कितनी फॉरेस्ट्री चाहिए। पहले ये बात बता दी बता देता हूँ, जो फॉरेस्ट्री का सर्वे है उनके हिसाब से जो भारत की जितनी जनसंख्या है और जितना एरिया है उसके हिसाब से भारत में लगभग 33% मिनिमम होनी चाहिए, क्या फॉरेस्ट्री होनी चाहिए, पेड़ होने चाहिए। बट भारत की बात करें तो टोटल आपको 24.56% ही फॉरेस्ट या ट्री कवर मिलेगा बी, तो ये कम है। जो ICFR बताता है उसके हिसाब से 33% होने चाहिए। देखिए हर दो साल हर दो साल के बाद ICFR ये रिपोर्ट निकालता है। 2021 में आने वाली है, बट अभी तक चेक किया मैंने फॉरेस्ट्री की वेबसाइट पर, जो भी भारत आई सी I S F R की वेबसाइट पर, तो वहाँ पे अभी 2021 का अपडेट नहीं आया है, तो 2019 का ही एग्ज़ाम में पूछा जा सकता है। तो 24.56% अभी भारत में ट्री कवर या फॉरेस्ट एरिया है, बट चाहिए कितना, 33% भारत के ज्योग्राफिकल एरिया या एरिया वाइज की बात करें तो। देखिए आई फुल फॉर्म भी आ सकती है कि I S F R की फुल फॉर्म क्या है, वो है इंडियन स्टेट फॉरेस्ट रिपोर्ट। और P I S F R की फुल फॉर्म क्या होती है, pre invest survey of forest resources. ये आपको दो याद रखनी है, इन दोनों में से कुछ भी आ सकती है।
ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि रिजर्व फॉरेस्ट भारतीय वन अधिनियम 1972 के अध्याय के अनुसार वनों के संरक्षण के लिए बताया गया है। देखिए, reserve forest is an area with complete protection constituted according to chapter of the Indian Forest Act 1972। मतलब कि रिजर्व फॉरेस्ट के बारे में कि भारत में रिजर्व फॉरेस्ट जो मैंने ऊपर क्वेश्चन किया कि भारत में टोटल जो फॉरेस्ट एरिया होना चाहिए 33 प्रतिशत, बट जो चौबीस पॉइंट फाइव सिक्स प्रतिशत भारत में अभी है। तो भारत में एक पॉलिसी है जहाँ पे हर पॉलिसी में बताया गया है, चैप्टर वाइज बताया गया है, चैप्टर अध्याय एक में, अध्याय दो में, अध्याय तीन में, अध्याय चार में, हर चीज़ में किसी किसी ना चीज़ के लिए बताया गया है। तो रिज़र्व फॉरेस्ट कितना होना चाहिए, ठीक है, रिज़र्व फॉरेस्ट के बारे में जो बताया गया है कौन से अध्याय में बताया गया है, अध्याय सेकंड में, चैप्टर सेकंड में इसके बारे में चर्चा की गई है, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि हिमाचल प्रदेश के कुल कितने प्रतिशत भाग में चरागाह है। तो हिमाचल प्रदेश की बात करें तो वो है 32.89 प्रतिशत पर चरागाह है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the term social forestry is introduce by, सामाजिक वानिकी शब्द किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था? तो ये मैंने बता दिया है आपको, वेस्टो बाई के द्वारा प्रस्तुत किया गया था। दोस्तों ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, कल भी इस पर वीडियो आएगी, आप हमें व्हाट्सएप भी कर सकते हैं जिसका नंबर आपको यहाँ पे शो हो जाएगा, ठीक है। और आपको बताना है कि आप कौन से एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, जब भी आप मैसेज करें तो ज़रूर बताएं आप कौन से एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, जिससे हमारी टीम को पता लगे और हमारी टीम आपसे बात कर सके, ठीक है। Thank you and have a nice day, God bless you all, bye bye.